Hello, myself vansh gautam from Parmeshwari Devi Dhanwar Saraswati Vidya Mandir. Today I am talking about class-6th Hindi chapter 1 वह चिड़िया जो important MCQs. So let's start the video. First, चिड़िया आनंदपूर्वक क्या खाती है? ए दूध भरे गेहूँ के दाने, बी दूध भरे मक्के के दाने, सी दूध भरे ज्वार के दाने, डी दूध भरे धान। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया कि चिड़िया आनंदपूर्वक क्या खाती है। तो कविता में आपको बताया गया है कि वह आनंदपूर्वक ज्वार के दाने खाती है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, चिड़िया के पंख के रंग कैसे हैं? ए लाल, बी पीले, सी नीले, डी काले। इस ये पूछ रहा है कि चिड़िया के पंख का रंग कैसा है। तो कविता में चिड़िया के पंख नीले बताए गए हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, चिड़िया को पसंद क्या है? क्या पसंद है चिड़िया को? ए फल, बी सब्जी, सी अनाज के दाने, डी मिठाई। तो इसका जो राइट आंसर है वो है अनाज के दाने, क्योंकि चिड़िया को अनाज के दाने बहुत ज़्यादा पसंद हैं। चिड़िया किसके लिए गाती है? इस क्वेश्चन में पूछा गया है चिड़िया किसके लिए गाती है? ए नदियों के लिए, बी संगीत प्रेमियों के लिए, सी जंगल के लिए, डी अपने मित्रों के लिए। इसका राइट आंसर है जंगल के लिए, क्योंकि वह अपने जंगल के लिए गाती है, ऐसा कविता में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव, चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है? ए नदी, बी जंगल से, सी अन्न से, डी उपयुक्त सभी। चिड़िया को किन चीज़ों से प्यार है ये क्वेश्चन में पूछ रहा है। चिड़िया को नदी से भी प्यार है, जंगल से भी प्यार है और अन्न से भी प्यार है। तो इसके लिए इसका जो आंसर होगा वो होगा उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जुड़ी का अर्थ क्या है? तो इस क्वेश्चन में पूछ रहा है जुड़ी का अर्थ क्या होता है? ए मक्का, मक्का मतलब भुट्टा, बी गेहूँ की बाली, जो गेहूँ के ऊपर जो बाली होती है उसको बोल रहा है ये, सी धान की बाली, धान की जो बाली होती है उसको बोल रहा है, डी ज्वार की बाली। तो इसका आंसर है ज्वार की बाली, क्योंकि वह ज्वार खाती थी, ज्वार की बाली खाती थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, चिड़िया को अनाज के दाने बहुत अच्छे लगते हैं, क्यों? चिड़िया को अनाज के दाने बहुत अच्छे क्यों लगते हैं, ऐसा इस क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो ए इससे चिड़िया का पेट भरता है, बी इससे चिड़िया को प्यार है, सी अनाज के दाने का स्वाद उसे पसंद है, डी उपयुक्त सभी। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है चिड़िया को अनाज के दाने बहुत अच्छे क्यों लगते हैं? क्योंकि उस, उससे उसका पेट भर जाता है, पहला ऑप्शन। दूसरा, चिड़िया को अनाज के दानों से प्यार है, ऐसा ये पूछ रहा है। सी तीसरे ऑप्शन में पूछ रहा है अनाज के दाने का स्वाद उसे पसंद है, और डी पूछ रहा है सभी। तो इसका आंसर जो राइट है वो है उपयुक्त सभी, क्योंकि उससे उसका पेट भी बढ़ता है और उसे अनाज के दानों से बहुत प्यार भी है, और सी अनाज के दाने उस अनाज के दानों का स्वाद उसे बहुत पसंद भी है। तो इसके लिए इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन, चिड़िया नदी से क्या ले जाती है? इस क्वेश्चन में पूछ रहा है चिड़िया नदी से क्या ले जाती है? ए मछली, वो मछली ले जाती है, बी जल का मोती, सी कमल का फूल, डी पेड़ की पत्ती। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है चिड़िया नदी से क्या ले जाती है? ए मछली ले जाती है, बी जल का मोती ले जाती है, सी कमल का फूल ले जाती है, डी पेड़ की पत्ती। तो कविता में बताया गया है कि वह जल का मोती ले जाती है, तो इसका आंसर जल का मोती ही होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, इस कविता के कवि कौन है? ये जो कविता कविता है वह चिड़िया जो, इसके कवि कौन है? Ramdhari Singh Dinkar, B Sumitranandan Pant, C Kedarnath Agarwal, D Subhadra Kumari Chauhan. इसका आंसर है केदारनाथ अग्रवाल। ये कविता केदारनाथ अग्रवाल ने लिखी है। चिड़िया किस का दिल टटोलती है? चिड़िया चिड़िया किसका दिल टटोलती है? ए नदी का, बी मछली का, सी अपने साथियों का, डी फूलों का। इसका जो आंसर है वो है वो है नदी का, क्योंकि वह कविता में बताया गया है कि वो नदी का दिल टटोल कर ले जाती है। So answer, thanks for watching, please like share and subscribe this video. Thank you.